जी हाँ नमस्कार दोस्तों, बात करेंगे सर्व शिक्षा अभियान भर्ती 2024 के बारे में। सर्व शिक्षा अभियान के तहत यहाँ पे प्राइमरी स्कूल्स में प्राइमरी टीचर्स की वैकेंसी निकली हुई है। साथ ही साथ यहाँ पे ये वैकेंसी ग्रेड थर्ड के अंडर निकली हुई है और ग्रेड फोर्थ में पियोन और हेल्पर की वैकेंसी भी इसमें साथ में ऐड है। तो टोटल मिला के सात हज़ार आठ सौ पचास पदों पर ये टोटल नंबर ऑफ वैकेंसीज होती है, जो कि ऑल ओवर इंडिया महिला और पुरुष अभ्यर्थी दोनों के लिए निकली हुई है। और ये एक तरीके से जो वैकेंसी है वो रूरल एरियाज़ के लिए मोस्टली है, क्योंकि यहाँ पे गाँवों कस्बों में आपने देखा होगा प्राइमरी स्कूल्स होती है, पाँचवीं तक की स्कूल है, वहाँ पे प्राइमरी टीचर्स की ये वैकेंसी मोस्टली है, जहाँ पे प्राइमरी टीचर्स के पद पाँच हज़ार के करीब है और बाकी रिमेनिंग जो पद है वो ग्रेड फोर्थ के हैं, यानी कि पियोन और हेल्पर के। डिटेल डिस्कशन करेंगे, शुरू से लेकर एंड तक आप बने रहिए।
दोस्तों।
एक और वैकेंसी की यहाँ पे बात करते हैं, सर्व शिक्षा अभियान प्राइमरी टीचर ग्रेड थर्ड की जो वैकेंसी है वो ऑल ओवर इंडिया महिला और पुरुष अभ्यर्थी दोनों के लिए है, सात हज़ार आठ सौ पचास पदों पर। अभी यहाँ पे मैं आपको बता दूं, ये वैकेंसी ग्रेड थर्ड और ग्रेड फोर्थ के टीचर्स के लिए है, यानी कि यहाँ पे जो ग्रेड फोर्थ है उसमें खाली पियोन और हेल्पर है और ग्रेड थर्ड में यानी कि थर्ड ग्रेड ये जो है उसमें प्राइमरी टीचर्स, जो कि प्राइमरी स्कूल्स होती है कस्बों में, वहाँ पे प्राइमरी स्कूल्स में यहाँ पे प्राइमरी टीचर्स का काम होता है एक से पाँचवीं क्लास के बच्चों को पढ़ाने का। प्राइमरी स्कूल्स पाँचवीं तक की होती है, ये आपको ध्यान होगा। इसके अलावा ये वैकेंसी में पद का नाम आप देख लीजिए, यहाँ पे ये जो वैकेंसी है थर्ड और फोर्थ ग्रेड पर पे मैट्रिक लेवल एल जीरो सिक्स के अकॉर्डिंग यहाँ पे इसको सैलरी जो मिलती है यहाँ पे इनको प्राइमरी टीचर्स को पैंतीस हज़ार ये जो लिखी हुई है, ये यहाँ पे टी डी अलाउंस जो भी मिलता है वो बना, मतलब वो ऐड करके फिर उसके बाद में ये सैलरी लिखी गई है। वैसे बेसिक सैलरी इनकी बीस हज़ार के अराउंड रहेगी। स्टार्टिंग दो साल के प्रोबेशन पीरियड में तो ये सैलरी पंद्रह हज़ार के आसपास रहेगी अगर मैं बात करूँ हेल्पर और यहाँ पे पियोन की, वहीं बीस हज़ार के अराउंड प्राइमरी टीचर्स की। अभी यहाँ पे बात कर लेते हैं इसकी और डिटेल्स के बारे में। जैसे कि मैंने आपको स्टार्टिंग में बता दिया था, ये वैकेंसी ऑल ओवर इंडिया महिला और पुरुष अभ्यर्थी के लिए पाँच तारीख से आवेदन स्टार्ट है, जो कि सात तक ये चलेंगे, यानी कि एक तरीके से ये फरवरी महीने की वैकेंसी है। साथ ही साथ यहाँ पे इसके क्वालिफिकेशन की अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पे एजुकेशन क्राइटेरिया में ट्वेल्थ क्लास पास लिखा हुआ है। ट्वेल्थ क्लास पास अगर आप हो तो आप आवेदन कर सकते हो। वहीं ग्रेजुएशन आपका यहाँ पे होना अनिवार्य है ग्रेड थर्ड के लिए, ये आप ध्यान रखना। इसके अलावा एक सात दो हज़ार तेईस तक ये एज लिमिट अठारह अठारह से पच्चीस साल आपकी हो जानी चाहिए, यानी कि अगर आप आज यहाँ पे फॉर्म भर रहे हो तो आपकी एज पच्चीस साल ये मान के चलिए होनी चाहिए कंप्लीट। इसके अलावा पूरी डिटेल्स यहाँ पे नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दूंगा, वहाँ पे भी जाके आप चेक कर सकते हो। धन्यवाद दोस्तों।